शुरुआत यदि सही हो तो मंजिल पाना आसान हो जाता है और सही शुरुआत के साथ साथ ये भी जरूरी है कि अपने गोल पर फोकस किया जाए, उसके लिए डिसिप्लिन मेंटेन किया जाए। नमस्कार, मैं हूं Pankaj Mathpal, certified financial planner, और आज का ये वीडियो उन यंग लोगों के लिए है जिन्होंने अभी-अभी अर्निंग की शुरुआत की है, और साथ ही ये वीडियो उन पेरेंट्स के लिए भी है जो ये सोचते हैं कि अगर हमें सही समय पर सही सीख मिली होती तो शायद हम इससे भी बेहतर कर रहे होते जो आज हम कर रहे हैं। लेकिन कोई बात नहीं, कम से कम बच्चों को सही समय पर अगर सीख दी जाए तो उनका भविष्य हमसे भी बेहतर हो सकता है। तो आज मैं बात करूंगा कि कैसे 40 की उम्र से पहले आप बन सकते हैं crorepati. अक्सर देखा जाता है कि 25 की उम्र में अर्निंग शुरू हो जाती है, भले ही आपकी इनकम कम हो लेकिन इनकम की शुरुआत हो चुकी होती है और उसके बाद समय के साथ में ये इनकम कई गुना बढ़ती भी है। अब ये जरूरी है कि यदि आपको 1 करोड़ रुपए इकट्ठा करना है, यानी कि टारगेट अगर आपका बड़ा है, तो उसके लिए बचत भी आपको अधिक करनी होगी और साथ ही जो बचत आप कर रहे हैं उसके ऊपर रिटर्न्स भी आपको अच्छे मिले, ये भी यहां पर आपको इंश्योर करना होगा। तो मैंने एक्सेल में एक कैलकुलेटर बनाया है, मैं आपको यहां पर कुछ कैलकुलेशन दिखाता हूं। अब क्योंकि आप शुरुआत 25 इयर्स में कर रहे हैं और 40 में आपको बनना है crorepati, यानी कि 15 साल आपके पास हैं, तो यहां पर मैंने 1 करोड़ रुपया यहां पर इनपुट कर दिया है और आपको रिटर्न जो एक्सपेक्ट करना है वो करना होगा 15% हर साल का। अब आप ये भी पूछ सकते हैं कि 15% रिटर्न कहां पर मिलता है, कौन सी ऐसी स्कीम्स हैं, तो डेफिनेटली जो ट्रेडिशनल प्लान्स हैं वहां पर तो 15% आपको कहीं नहीं मिलेगा। आपको डेफिनेटली ये मिल पाएगा इक्विटी में। और इक्विटी में ऐसा नहीं है कि आपको डायरेक्ट इन्वेस्ट करना है। मेरी सलाह अक्सर ये होती है कि आप म्यूचुअल फंड्स में निवेश कीजिए, आप यहां पर एसआईपी कीजिए, जहां पर लंबे समय में 15% के रिटर्न बिल्कुल संभव है। तो हो सकता है कि आप में से कुछ लोग ये पूछेंगे कि क्या 15% की गारंटी है, तो बिल्कुल गारंटी नहीं है mutual Fund में, लेकिन हमने हिस्टोरिकली देखा है कि अच्छे म्यूचुअल फंड्स लंबे समय में 15% या उससे भी अधिक का रिटर्न देने की क्षमता रखते हैं। तो मैं यहां पर 15% का रिटर्न, जैसा मैंने कहा, वो एज्यूम कर रहा हूं। और नंबर ऑफ मंथ्स, क्योंकि 25 में करनी है शुरुआत, 40 में बनना है crorepati, यानी कि 15 साल, जिसका मतलब हुआ 180 मंथ्स।
और क्योंकि यदि आप 25 साल की उम्र में शुरुआत करते हैं तो बेशक आपकी इनकम, चाहे वो सैलरी इनकम हो या फिर हो आपका अपना बिजनेस, ये तय है कि 15 सालों में कई बार आपकी इनकम बढ़ेगी और साल दर साल बढ़ती रहेगी। तो यहां पर हालांकि इनकम तो बहुत बढ़ेगी, लेकिन मैं फिर भी ये मान के चलता हूं कि आप अपने निवेश को 10% से सालाना बढ़ाते रहेंगे। तो आप देख सकते हैं कि ये अमाउंट निकल कर आता है 9747 और इसको राउंड ऑफ करते हैं 10,000 पर मंथ, यानी कि यदि आप 10,000 पर मंथ से शुरुआत करते हैं जब आप 25 इयर्स के हैं और हर साल इस एसआईपी अमाउंट को 10% से बढ़ाते रहते हैं और यदि आपको इस पर 15% का कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट मिलता है तो आप आसानी से 40 में नहीं बल्कि उससे पहले crorepati बन सकते हैं, क्योंकि मैंने कहा राउंड ऑफ करेंगे। तो अब मैं आपको दिखाता हूं, यदि मैं इसको 179 मंथ्स भी कर दूं तो भी, यानी 9900, 10,000 मैंने कहा था उससे भी कम आ रहा है और आप 179 मंथ्स में ही crorepati बन सकते हैं। तो जैसा मैंने शुरुआत में ही कहा कि शुरुआत सही होनी चाहिए और साथ ही आपका आपके गोल पर फोकस रहना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि बहुत से निवेशक शुरुआत तो करते हैं लेकिन बाद में कुछ समय के बाद उनके गोल चेंज हो जाते हैं। आपने बात की कि 15 साल के बाद आपके पास होना चाहिए 1 करोड़, लेकिन 3 साल के बाद में आप अगर सोचेंगे कि चलो कुछ पैसा इकट्ठा हो गया है, कहीं घूम आते हैं और फिर दोबारा से शुरुआत कर लेंगे, या फिर हो सकता है आप कार बाय करना चाहें या कुछ और खर्चों के लिए इन पैसों को इस्तेमाल करना चाहें, तो फिर आपका जो गोल है वो अचीव होना मुश्किल है। आपके लाइफ में बहुत सारे गोल होंगे, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन ये जो टारगेट है कि 40 साल में crorepati बनना है, ये निवेश आपने उसके लिए शुरू किया है, तो ये ध्यान रहे कि इसको आप बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे और इसको जैसा आपने प्लान किया है उसके अकॉर्डिंग चलने देंगे। तो यदि आप 15 साल में crorepati बनना चाहते हैं और 15% का compounded annual growth rate expect कर रहे हैं, तो आप शायद इसके लिए कुछ स्कीम की जानकारी भी पाना चाहेंगे। वैसे तो 15 साल में अधिकतर स्कीम्स आपको 15% का सीएजीआर दे सकती हैं, पर फिर भी आज के हिसाब से मैंने कुछ स्कीम्स आपके लिए सिलेक्ट की हैं जो आप यहां पर देख सकते हैं। आप एक फ्लेक्सी कैप फंड, एक मल्टी कैप फंड और एक स्मॉल कैप फंड, ये तीन कैटेगरी के तीन फंड्स को अपने पोर्टफोलियो में शामिल करें। और जैसा मैंने कहा कि अपनी एसआईपी अमाउंट को समय समय पर बढ़ाते रहें। तो हर निवेशक बन सकता है crorepati. आपने देखा कि यदि सही समय पर हो शुरुआत तो गोल अचीव करना हो जाता है आसान। मुझे उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें और साथ ही आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो आप कमेंट बॉक्स में पोस्ट कर सकते हैं। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। आज के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी। Thank you. जय हिंद। Mutual Fund निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।